Good morning all of you, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ SAT के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं फर्स्ट SAT के, उनकी डेट शीट की किस डेट को कौन से एग्ज़ाम होंगे क्लास सिक्स से लेकर इलेवन तक के। तो इसमें जिला ये विद्यालय शिक्षा निदेशालय की तरफ से डेट शीट जारी कर दी है। देखो हमारे पास ये लेटर है और इसमें अगस्त माह में होने वाले SAT के संदर्भ में ये है। तो डेट शीट देख लेते हैं इसमें। और डेट शीट यहाँ पे है सेवन से सात अक्टूबर से ये शुरू है और सात अक्टूबर को यहाँ पे सिक्स्थ क्लास का एग्ज़ाम रहेगा हिंदी का। ये यहाँ पे बिफोर रिसेस होगा, यानी कि सुबह के टाइम में ही इसे एग्ज़ाम होगा हिंदी का। और सात तारीख को ही मंडे रहेगा और आफ्टरनून में लंच के बाद होगा मैथ्स का। एक दिन में दो होंगे, सुबह होगा हिंदी का और लंच के बाद होगा मैथ्स का। आठ को होगा साइंस का, ये बिफोर रिसेस ही रहेगा। और आठ को रिसेस के बाद होगा ड्राइंग, होम साइंस, म्यूजिक या वोकल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह वगैरह का ऑप्शनल सब्जेक्ट है ये। फिर नौ को रहेगा सिक्स्थ क्लास का संस्कृत, उर्दू या पंजाबी जो भी आपके पास है उसका। और नौ को रिसेस के बाद होगा सोशल साइंस का। लंच से पहले संस्कृत, उर्दू, पंजाबी में से एक सब्जेक्ट जो भी आपके पास है उसका होगा और लंच के बाद होगा सोशल साइंस का। फिर हमारे पास टेन अगस्त को होगा बिफोर रिसेस इंग्लिश का। तो इस तरह से सिक्स्थ क्लास के एग्ज़ाम यहाँ पे SAT का जो असेसमेंट होगा वो होगा सात अगस्त से लेकर दस अगस्त तक। तीन दिन में कंप्लीट होंगे, एक दिन में दो होंगे, एक मॉर्निंग में और एक इवनिंग, यानी कि रिसेस से पहले और रिसेस के बाद। अब हम जान लेते हैं सेवन्थ क्लास का। और सेवन्थ क्लास का सात अक्टूबर को SAT रहेगा मैथ्स का, ये रहेगा बिफोर रिसेस, रिसेस से पहले। और रिसेस के बाद सात अक्टूबर को सेवन्थ क्लास का रहेगा सोशल साइंस का। इसके बाद आठ अगस्त को होगा लंच से पहले हिंदी का और लंच के बाद होगा सातवीं क्लास का, लंच के बाद आठ तारीख को रहेगा साइंस का। इसके बाद नौ अगस्त को लंच से पहले रहेगा इंग्लिश का और नौ अगस्त को ही सेवन्थ क्लास का लंच के बाद रहेगा संस्कृत, उर्दू या फिर पंजाबी का।
और इसके बाद 10 तारीख को यहाँ पे बिफोर रिसेस का रहेगा drawing, home science, music, vocal instrument, agriculture वगैरह जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं। इसके बाद फिर एट्थ क्लास का देख लेते हैं और एट्थ क्लास को 7 अगस्त को रहेगा इंग्लिश का लंच से पहले और लंच के बाद रहेगा हिंदी का। और आठ तारीख आठ अगस्त को एट्थ क्लास का लंच से पहले मैथ्स का और लंच के बाद साइंस का, सोशल साइंस का। और 9 अगस्त को रहेगा आठवीं क्लास का लंच से पहले साइंस का और लंच के बाद रहेगा ड्राइंग, होम साइंस, म्यूजिक वगैरह का। और 10 अगस्त को लंच से पहले रहेगा संस्कृत, उर्दू या पंजाबी, जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसका। तो ये तो हमने देख ली है सिक्स से एट्थ तक की डेट शीट। और अब हम आगे जानेंगे नाइन्थ और टेंथ की। तो नाइन्थ टेंथ के भी इसी तरह से 10 तारीख तक ये एग्ज़ाम रहेंगे और एक दिन में दो ही होने हैं ये एसएटी के जो भी असेसमेंट हमें देने हैं। तो नाइन्थ क्लास का 7 अगस्त को रहेगा लंच से पहले इंग्लिश का और लंच के बाद रहेगा संस्कृत, उर्दू, ड्राइंग, पंजाबी वगैरह का। और यहाँ पे 8 अगस्त को रहेगा नाइन्थ क्लास का लंच से पहले मैथ्स का और लंच के बाद रहेगा हिंदी का। अब 9 अगस्त को नौवीं क्लास का लंच से पहले रहेगा साइंस का और लंच के बाद रहेगा सोशल साइंस का। 9 अगस्त तक ही यहाँ पे रहेंगे ये सब्जेक्ट जो अपने असेसमेंट होने हैं वो नौवीं क्लास के सात के दो, दो सात अगस्त को दो होंगे, आठ अगस्त को दो और 9 अगस्त को दो। उसके बाद फिर रेगुलर क्लासेज चालू हो जाएंगी। इसी तरह से टेंथ का और टेंथ का 7 अगस्त को लंच से पहले जो भी असेसमेंट है वो रहेगा इंग्लिश का और लंच के बाद रहेगा संस्कृत, उर्दू, ड्राइंग वगैरह का। और टेंथ क्लास का ही 8 अगस्त को रहेगा लंच से पहले मैथ्स का और लंच के बाद हिंदी का। यहाँ पे 9 अगस्त को रहेगा लंच से पहले सोशल साइंस का और लंच के बाद रहेगा साइंस का। तो नौवीं और दसवीं की लगभग एक जैसी डेट शीट है। एसएटी के लिए सिर्फ 9 तारीख को जो एग्ज़ाम है 9 अगस्त को, उनमें डिफरेंस है। नौवीं का है साइंस और सोशल साइंस का, इनका मॉर्निंग इवनिंग में डिफरेंस है, रिसेस से पहले और रिसेस के बाद का। और टेंथ का 9 तारीख को रहेगा सोशल साइंस का लंच से पहले और साइंस का लंच के बाद। इसके जस्ट आफ्टर आपकी रेगुलर क्लासेस शुरू हो जाएंगी, कोई बीच में छुट्टियां नहीं मिलेंगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है देखो, पेपर आगे से नहीं आएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है SAT का आयोजन सुनिश्चित करें। अगस्त माह के SAT हेतु अलग से प्रश्न पत्र नहीं छपवा कर भेजे जाएंगे, टीचर बनाएंगे और सबसे SAT के लेने हैं एग्जाम असेसमेंट, और उसके बाद रिकॉर्ड तैयार किया जाएगा और उसको avsar app पर अपलोड कर दिया जाएगा। ये यहाँ पे बताया। से पेपर नहीं छप के आएंगे, SAT के जितने भी असेसमेंट होंगे पेपर अलग से नहीं आएंगे, ये टीचर को ही बनाने हैं और रिजल्ट तैयार करना है। और रिजल्ट तैयार करने के बाद जो रिकॉर्ड होगा वो आपको avsar app पर के पोर्टल पर आपको अपलोड करना होगा। ये है date sheet. और एक दिन में दो सब्जेक्ट के एग्ज़ाम होंगे, आपका असेसमेंट होगा और उसके जस्ट आफ्टर आपके स्कूल लग जाएंगे, कोई छुट्टियां इसको नहीं मिलेंगी। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.